तेरी इतनी हिम्मत कैसे हुई?
क्या हुआ मेम साहब, आपने चांटा क्यों मारा?
शुक्र है मैंने तेरे को सिर्फ चाटा मारा।
मैंने क्या किया है?
तूने क्या किया? तूने मेरा सूट खराब कर दिया।
सूट? कौन सा सूट?
ये देख, तूने मेरा पूरा सूट जला दिया। तुझे पता है ये कितना महंगा सूट था जो तूने इसे खराब कर दिया।
नहीं नहीं मेम साहब, मैंने इस सूट को नहीं जलाया, मैंने तो इस सूट को देखा तक नहीं।
एक तो तूने मेरा सूट जला दिया, ऊपर से झूठ बोल रही है, तेरे को शर्म नहीं आ रही?
नहीं मेम साहब, मैं सच कह रही हूँ, झूठ नहीं बोल रही हूँ।
हाँ हाँ, बहुत अच्छे से जानती हूँ तेरा सच। अब तो तुझे इस सूट के पैसे भरने होंगे।
मेम साहब पैसे?
हाँ, तुझे इस सूट के पैसे भरने होंगे। तुझे पता है ये कितना महंगा सूट था? ये पूरे पंद्रह हजार का था और अब तू इसके पैसे भरेगी।
मेम साहब पंद्रह हज़ार रुपये, पंद्रह हज़ार रुपये मैं कहाँ से लाऊंगी?
कहाँ से लाऊंगी मतलब? जहाँ से लेकर आने वहाँ से ला, लेकिन पैसे तो तुझे भरने ही होंगे। तुझे पता है ये सूट मैं फैमिली फंक्शन में पहनने वाली थी जो तूने इसे जला दिया।
मेम साहब सच कह रही हूँ, मेरे पास पैसे नहीं है।
तू चुप कर, जितना बोल रही हूँ उतना कर, पैसे भर वरना।
पर मेम साहब।
लगता है तू ऐसे नहीं मानेगी। एक काम करती हूँ, तेरी सैलरी कट कर देती हूँ, जब तेरी अकल ठिकाने आएगी।
नहीं नहीं मेम साहब, मेरी मेरी सैलरी से पैसे मत काटना, मुझे मुझे पैसों की बहुत ज़रूरत है।
हाँ तो मैं क्या करूँ, तूने भी तो मेरा सूट जलाया ना, मुझे इसकी भी बहुत ज़रूरत थी।
मेम साहब मैं सच कह रही हूँ, मैंने नहीं किया ये।
बड़ी झूठी है तू, तू निकल मेरे घर से, और हाँ तुझे तेरी सैलरी भी नहीं मिलेगी। निकल मेरे घर से, निकल।
ये क्या कर रही है तू? तूने इन्हें धक्का क्यों दिया?
तुझे नहीं पता इस जाहिल गंवार ने मेरे साथ क्या किया है। तूने मुझे क्यों थप्पड़ मारा?
इसलिए क्योंकि तूने इनके साथ बदतमीजी की है।
तुझे नहीं पता इस गंवार ने मेरे साथ क्या किया है।
क्या किया है?
ये देख, इन्होंने मेरा सूट जला दिया।
नहीं नहीं मेम साहब, मैं सच कह रही हूँ, मैंने ये सूट नहीं जलाया है।
अरे ये सब इनकी गलती नहीं थी, बल्कि मेरी गलती थी। सुबह ऑफिस जाते वक्त जल्दबाजी में मैं अपने कपड़ों पे प्रेस कर रही थी और गलती से तेरे सूट के ऊपर प्रेस रह गई और तभी तेरा सूट जल गया। और मैं तुझे बताने ही वाली थी, लेकिन तू सो रही थी, इसलिए मैंने तुझे डिस्टर्ब नहीं किया और फिर तुझे मैसेज भी करना भूल गई। ये सब मेरी गलती है, इनकी नहीं।
मतलब ये सब तेरी गलती थी?
हाँ सॉरी यार, लेकिन तुझे इनके साथ ऐसे बिहेव नहीं करना चाहिए था।
रहने दो मेम साहब, आप जैसे बड़े लोग हम छोटे लोगों के साथ ऐसे ही करते हैं, हमेशा से ऐसे ही होता आ रहा है और आगे भी होता रहेगा। आप लोग हमारी बातें, हमारी परेशानियाँ कभी समझते ही नहीं हो। आपको लगता है कि बस आप लोग सही हो और हम कितने ही सच्चे क्यों ना हो, झूठे साबित हो जाते हैं। आप जैसे बड़े लोगों के नीचे दब के रह जाते हैं।
नहीं नहीं आंटी, ऐसा कुछ भी नहीं है, प्लीज़ मुझे माफ़ कर देना, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई।
हाँ आंटी, इसकी तरफ से मैं भी आपसे माफ़ी मांगती हूँ, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिए।
रहने दो मेम साहब, बहुत सारा काम पड़ा है, अभी हमें वो भी करना है। आप हमें ना अपने हाल पे छोड़ दो।
आप लोगों ने वीडियो देखी उसके लिए thank you. जल्दी से इस वीडियो को सभी फ्रेंड के साथ शेयर करें, फैमिली के साथ शेयर करें, क्योंकि इसमें जो मैसेज है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको पता है बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो लोगों के साथ मिसबिहेव करते हैं, उनको नीचा दिखाते हैं और कई बार तो उनके सुनते भी नहीं हैं, बिना सच जाने उन पे झूठे aarop लगा देते हैं। तो प्लीज़ कभी भी किसी पे भी झूठे aarop मत लगाइए, क्योंकि ऐसा करने से सामने वाले की पूरी ज़िंदगी ख़राब हो जाती है। तो कभी भी ऐसा ना करें, पहले आप सच देख ले कि सच क्या है, पूरी तरीके से समझ ले, उसके बाद ही अपना फैसला ले। कभी भी किसी पे भी प्लीज़ झूठा aarop ना लगाएं। और इस वीडियो को सभी फ्रेंड के साथ शेयर करें, फैमिली के साथ शेयर करें, क्योंकि इसमें जो मैसेज है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जल्दी से प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कीजिए, हमारे यूट्यूब चैनल को SUBSCRIBE करें, हमारे फेसबुक को फॉलो करें। और अगर आप लोग चाहते हैं कि आपकी स्टोरी हमारे वीडियोज़ में आए तो आप लोग अपनी स्टोरी मुझे इंस्टाग्राम पे भेज सकते हैं एक अच्छे से मॉरल के साथ, ताकि हम लोग उस पर वीडियो बना सकें। जल्दी से अपनी स्टोरी भेजिए और इस वीडियो को जल्दी से जल्दी से शेयर कीजिए और हमेशा से मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए। Thank you.